हेलो एवरीबॉडी, आज मैं आपके लिए जापानीज़ tantanmen Ramen की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये ऑथेंटिक रेसिपी है, लेकिन इंडियन इंग्रेडिएंट्स के साथ। इससे पहले कि आगे बढ़े, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन के बेल को प्रेस कर दीजिए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक टेबलस्पून chilli oil. इसकी रेसिपी की लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ। फिर उसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून डार्क सोय सॉस। फिर हम लेंगे ब्राउन टहिनी। ये सेसमी पेस्ट है, अगर आपके पास में ना हो तो आप तिल को पीस लीजिए थोड़ा सा ऑयल डाल के। फिर हम एक टेबलस्पून डोबांगजांग या गोचुजांग लेंगे। गोचुजांग की रेसिपी का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ। इसको मिक्स करके साइड में रख दीजिए। फिर हम लेंगे नॉर सूप। असल में हमें ज़रूरत पड़ती है चिकन बुलियन की, लेकिन वो तो अवेलेबल होता नहीं है, तो मैं नॉर सूप लेकर के उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके उसका पेस्ट बना के साइड में रख देती हूँ। अब हम उबलते हुए पानी में थोड़ा सा नमक डालेंगे। फिर लेंगे उडोन नूडल्स। आप नूडल्स अपनी मनमर्जी का ले सकते हैं। ये 100 ग्राम उडोन है। इसको हम करीब पाँच से सात मिनट तक पकाएंगे। जब उबाला आने लगे तो ठंडा पानी डाल दीजिए। इससे नूडल्स बिल्कुल च्यूई बनेंगे और जो गदगद होते हैं वो नहीं होंगे। इसको वॉश कर लीजिए और साइड में रख दीजिए। अब हम लेंगे सोय मिल्क। 500 मिलीलीटर सोय मिल्क लिया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो रियल मिल्क भी ले सकते हैं। इसमें नॉर सूप का पेस्ट ऐड कर दीजिए और इसको थोड़ा सा गाढ़ा होने तक अच्छी तरीके से पका लीजिए। अब एक पैन में एक टीस्पून कुकिंग ऑयल डालिए और उसमें एक टीस्पून chilli oil को ऐड करिए। फिर एक टीस्पून लहसुन और एक टेबलस्पून प्याज को एक मिनट तक के लिए सौटे कर लीजिए। फिर इसमें ऐड करेंगे 100 ग्राम बोनलेस चिकन का। चिकन को हमें अच्छी तरीके से सौटे कर लेना है। इसमें फिर हम ऐड करेंगे अपना जो हमने सॉस बनाया था उसका करीब दो टेबलस्पून भर के ऐड करिए। देखिए ये बिल्कुल ऑथेंटिक रेसिपी है। इसमें वो जो विनेगर, सोय सॉस और टमाटर वाला है ना, ये वाला रेसिपी नहीं है। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिए ताकि चिकन अच्छी तरीके से गल जाए और जब पानी सूख जाएगा तो इसको किनारे रख दीजिए। थोड़ा सा ब्राउन शुगर ज़रूर ऐड कर दीजिए, ये ऑप्शनल है बट इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब मैं एक मुट्ठी पालक को ब्लांच कर रही हूँ। एक्चुअली इसमें पड़ता है बॉक चॉय, वो अवेलेबल है नहीं तो मैंने पालक यूज़ कर लिया है। इसको बस एक मिनट के लिए ब्लांच करके पानी से हटा दीजिए। फिर मैं ले रही हूँ mung bean स्प्राउट्स का। ये मैंने घर पे बनाए हैं क्योंकि बाहर वाले बहुत एक्सपेंसिव होते हैं। ये कैसे बनेगा इसको भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ।
और अब बस हमको सिर्फ करना है इसकी असेंबलिंग। थोड़ा सा सॉस ऐड करेंगे जो पहले बनाया था, फिर उसमें अपना ब्रॉथ ऐड करेंगे। देखिए इसको मिक्स करिए, ये बहुत ही क्रीमी और बहुत ही टेस्टी होता है। जब एक दफ़ा ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए, फिर इसमें हम बाकी की जो चीज़ें हैं उसको अरेंज करेंगे। सबसे पहले इसमें नूडल्स को ऐड करेंगे और फिर इसको अच्छी तरीके से ब्रॉथ में मिला लेंगे। एक दफ़ा ये अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए तो फिर इसमें ऐड करेंगे mung बीन स्प्राउट्स और फिर इसमें ऐड करेंगे हम स्पिनच या बॉक चॉय। ये बहुत ही इजी रेसिपी है
और साथ में डिलीशियस और न्यूट्रिशियस तो है ही।
फिर हम इसमें ऐड करेंगे अपना चिकन। चिकन देखिए बहुत ही टेस्टी बना है। और फिर एक सॉफ्ट बॉयल एग मैंने इसमें ऐड कर दिया है। ऊपर से डालिए chilli oil और फिर इसके ऊपर में स्प्रिंकल कर दीजिए थोड़ी सी हरी प्याज को। अपना क्या है ना, इंडिया में सिर्फ हाक्का टाइप नूडल्स या चाउमीन ही होते हैं। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करिए और थम्स अप दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नोटिफिकेशन के बेल को प्रेस कर दीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, धन्यवाद एंड ऑफ कोर्स अरिगातो गोजाइमास्ता।